वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में और मैं हूं कुमार संभव जैन। मैं आपके सामने एक बार फिर हाजिर हूं कोरोना अपडेट्स लेकर। केंद्र की मोदी सरकार ने मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिक्स एंड इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टिट्यूट की स्टडी के आधार पर एक रिपोर्ट दी है। इस रिपोर्ट में एक बड़ी बात कही गई है। इसमें बताया गया है कि कोरोना संकट के बीच अगर देश में लॉकडाउन नहीं होता तो चौवन हजार लोगों की मौत हो जाती, कहीं वहीं करीब 20 लाख लोग कोरोना से इंफेक्टेड होते। तो ये बड़ी चीज़ है। स्वास्थ्य मंत्रालय के प्रवक्ताओं समेत अन्य की ओर से कोरोना पर की गई सरकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दो स्वतंत्र अर्थशास्त्रियों के मॉडल का हवाला देते हुए बताया गया कि लॉकडाउन की वजह से करीब 23 लाख कोरोना के केस टल गए, जबकि अड़सठ हजार लोगों की जान जाने से बची है। सरकार ने public health foundation of India के हवाले से कहा है कि लॉकडाउन ने लगभग अठहत्तर हजार जिंदगी बचाई हैं। वहीं बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप के मॉडल का जिक्र करते हुए कहा गया कि लॉकडाउन ने 1.2 से 2.1 लाख जिंदगियां बचाई और 36 से 70 लाख के बीच नए कोरोना केस टाल दिए।
अगर आप देखते हैं कि लगभग 3 अप्रैल तक लॉकडाउन 25 से शुरू हुआ, 3 अप्रैल तक अभी भी केस की जो केस आने की स्पीड थी वो बढ़ती जा रही थी, लेकिन उसके बाद अब ध्यान से, और वो स्पीड इतनी थी कि 22.6% एक्स्ट्रा केस अगले दिन नए केस हो रहे थे। जब किसी भी तेज चलती हुई गाड़ी को हमें रोकना है तो पहले उसकी स्पीड कम होगी, और ये गाड़ी जो चल रही थी वो स्पीड पे कांस्टेंट पे भी नहीं चल रही थी। अभी 40 किलोमीटर पे है तो कल 60 पे चल रही है, परसों 90 पे चल रही है, अगले 140 पे चल रही है, एक्सेलरेट हो रही थी क्योंकि एक्सपोनेंशियल कर्व है, वायरस का बिहेवियर एक्सपोनेंशियल बिहेवियर है जो हम देखते हैं। तो उसको स्पीड को कम करने के लिए आप देखिए कि 4 अप्रैल के लगभग के बाद में स्पीड में क्लियर एक डिक्रीज आती है, और आप ये भी देखेंगे कि शुरुआत के 15-20 दिन तक इतनी स्टीप डिक्लाइन दिखाई दिया जा रहा है, उसके बाद ये सेटल हो रही है, सेटल हुई है, और हम 5.5 के लगभग जो ग्रोथ परसेंट है उसके ऊपर आ गए, जो कि मान लीजिए पहले 15 था या 18 था या 22 भी रहा था। तो ये दर्शाता है कि जो वायरस की बढ़ने का जो प्रोग्रेशन था उसको देश ने मिलकर रोका, और this is timed to the lockdown implementation as you can see clearly pre lockdown situation और पोस्ट लॉकडाउन सिचुएशन में बहुत बहुत अंतर है, ये दिखाई दे रहा है। तो सिंपल तरीके से आप देखें तो स्पीड जो वायरस की फैलने की थी उसको अच्छी तरह से रोकने में हम सक्षम हुए हैं।
देश में जारी कोरोना संकट के बीच थोड़ी राहत देने वाली खबर आई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में कोरोना के इकतालीस फीसदी मरीज ठीक हो चुके हैं। इसके साथ ही देश में औसत मृत्यु दर में भी कमी आई है। मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार देश में कोविड 19 के अड़तालीस हजार पाँच सौ चौंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं, जो कुल आंकड़ों के इकतालीस प्रतिशत हैं। इसके साथ ही पिछले 24 घंटे के दौरान कोविड 19 के 3,234 मरीज ठीक हुए हैं। कोविड 19 से होने वाली मौत की मृत्यु दर 19 मई को 3.13% थी, जो अब 3.02% हो गई है। शुक्रवार दोपहर 1 बजे तक कोविड 19 की सत्ताईस लाख पचपन हजार सात सौ चौदह जांच हो चुकी है। बता दें कि देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या एक लाख उन्नीस हजार पाँच सौ तिहत्तर हो गई है। संक्रमण 26 राज्यों और 7 केंद्र शासित प्रदेशों में फैला हुआ है। इनमें से सबसे ज्यादा प्रभावित 5 राज्यों में ही छियासी हजार से ज्यादा यानी तिहत्तर प्रतिशत मरीज हैं। शुक्रवार को दिल्ली में 660, राजस्थान में 150, कर्नाटक में 105, ओडिशा में 86, आंध्र प्रदेश में 62, झारखंड में 5, छत्तीसगढ़ में 4 और असम में 2 मरीज मिले हैं। इनके अलावा 217 मरीज और हैं, लेकिन वे किस राज्य से हैं इसकी जानकारी नहीं मिली है। ये आंकड़े covid nineteen India dot O R G और राज्य सरकारों से मिली जानकारी के आधार पर हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में एक लाख अट्ठारह हजार चार सौ सैंतालीस संक्रमित हैं। इनमें से छियासठ हजार तीन सौ तीस का इलाज चल रहा है। पैंतालीस हजार दो सौ निन्यानवे लोग ठीक हुए हैं और तीन हजार पाँच सौ तिरासी लोगों की मौत हो चुकी है। इस बीच रेलवे ने 15 जोड़ी स्पेशल ट्रेनों में एडवांस टिकट बुक कराने की सुविधा सात जगह सात दिन की जगह 30 दिन कर दी है, यानी कि इन एसी स्पेशल ट्रेनों में अब 30 दिन बाद के टिकट पहले ही बुक कराए जा सकेंगे। रेल मंत्रालय के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर राजेश दत्त बाजपेयी ने बताया कि इन ट्रेनों में तत्काल बुकिंग अभी शुरू नहीं की गई है। आरएसी और वेटिंग टिकट दिशा निर्देश के आधार पर जारी किए जाएंगे। वहीं वेटिंग लिस्ट वाले मुसाफिरों को ट्रेन में सफर नहीं करने दिया जाएगा। उधर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने लॉकडाउन से बाहर आने के लिए सरकार के पास कोई नहीं कोई रणनीति नहीं होने का दावा किया। उन्होंने कहा कि संकट के समय में सारी शक्तियां प्रधानमंत्री कार्यालय तक सीमित हैं। प्रमुख विपक्षी दलों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई बैठक में उन्होंने ये बात कही और बताया कि इस सरकार में संघवाद की भावना को भुला दिया गया है और विपक्ष की मांगों को अनसुना कर दिया गया। उन्होंने कहा, कोरोना वायरस के खिलाफ युद्ध को 21 दिनों में जीतने की प्रधानमंत्री की शुरुआती आशा आशा सही साबित नहीं हुई। ऐसा लगता है कि वायरस दवा बन, बनने तक मौजूद रहने वाला है। मेरा मानना है कि सरकार लॉकडाउन के मापदंडों को लेकर निश्चित नहीं थी, उसके पास इससे बाहर निकलने की भी कोई रणनीति नहीं है। वहीं वंदे भारत मिशन के तहत विदेशों से भारतीयों को लाने का काम जारी है। लंदन से दिल्ली आने वाली विशेष उड़ान में सवार होने के लिए भारतीय यात्री वहां के हवाई अड्डे पर पहुंच चुके हैं। इससे पहले एयर इंडिया की उड़ान 1190 ने गुरुवार को बैंकॉक एयरपोर्ट से उड़ान भरी थी। इससे करीब दो, 200 भारतीय सवार आज दिल्ली और अमृतसर पहुंचे।
अरे यार हमने बोला तो।
हमें तीन महीने हो गए वहाँ पे फंसे हुए, जब हमारी वहाँ से कोई फ्लाइट ही नहीं आ रही थी। ये इंडिया ने हमें अपना सहारा दिया है जो हम यहाँ पर आ सकें अपने अपनी फैमिली के पास। हम इनका शुक्र अपना शुक्रिया करते हैं कि इन्होंने हमें यहाँ पर भेजा।
पंजाब में आप कहाँ से?
हम पटियाला से हैं।
पटियाला से आते हैं।
हाँ जी।
तो मुझे बताइए कि ये अनुभव किस तरीके का रहा कि आप वहाँ से इंडिया की तरफ वंदे भारत मिशन की तौर तहत गए थे, मतलब हमारी फ्लाइट गई थी वहाँ से आपको पिकअप करने के लिए, तो पूरा प्रोसेस किस तरीके का रहा?
उन्होंने हमारी बहुत ज़्यादा इज्जत की जी, बहुत बड़े अपना हमें बहुत ज़्यादा सेफ लेके आए हैं। हमें वो हमें किसी भी तरह की कोई परेशानी होने दी, खाने पीने की, बैठने उठने की, जो हमारा डिस्टेंस था वो बना के रखा, हमारे जो डॉक्यूमेंट्स थे वो सब अपना पूरे किए उन्होंने, तो हमें बहुत अपने अपना बहुत अच्छी तरह से लेके आए हैं।
मैं पिछले दो महीने से फंसा था न्यू जर्सी में, अपनी सिस्टर के पास ही गया था मैं, एज अ टूरिस्ट गया था, दस दिन के लिए, दो महीने फंसा रहा। पर अभी इन्होंने वंदे भारत मिशन शुरू किया, बहुत अच्छा किया, उसमें मेरा नाम आ गया और मैं आ रहा हूँ अभी घर।
अब हम पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के हालात से रूबरू होते हैं। दुनिया भर में अब तक बावन लाख नौ हजार आठ सौ साठ लोग संक्रमित हैं, बीस लाख बानवे हजार सात सौ सत्तावन लोग ठीक हुए हैं। मौतों का आंकड़ा तीन लाख चौंतीस हजार आठ सौ अठहत्तर तक पहुंच चुका है। ऑस्ट्रेलिया में सरकार ने अपने जल क्षेत्र में विदेशी क्रूज के प्रवेश पर रोक 17 सितंबर तक बढ़ा दी है। आपको बता दें कि 17 मार्च को सिडनी में रूबी प्रिंसेस क्रूज से संक्रमण फैला था। इसके बाद 100 से ज़्यादा यात्रियों को लाने वाले किसी भी जहाज के ऑस्ट्रेलियाई समुद्री सीमा में आने पर रोक लगा दी गई थी। पहले ये डेडलाइन 31 मई तक तय की गई थी, लेकिन इससे पहले ही ये मियाद अब 17 सितंबर तक बढ़ा दी गई है। कोरोना वैक्सीन बनाने में जुटी ब्रिटेन की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने कहा है कि वो इंसानों पर दूसरे चरण का ट्रायल जल्द ही शुरू करेगी। यूनिवर्सिटी ने बताया कि इस ट्रायल में 10,260 लोगों को शामिल किया जाएगा। आपको बता दें कि 1000 से ज़्यादा इम्यूनाइजेशन के साथ यूनिवर्सिटी पहले चरण का ट्रायल पूरा कर चुकी है। उधर इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो ने ईद के मौके पर राष्ट्रपति भवन नहीं खोलने का ऐलान किया है। इस बार ईद रविवार को है। राष्ट्रपति ने सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान को ध्यान में रखते हुए ये फैसला किया। परंपरा के मुताबिक हर साल ईद के मौके पर हजारों लोग प्रेसिडेंशियल पैलेस पहुंचते थे, राष्ट्रपति से हाथ मिलाते थे और उन्हें ईद की मुबारकबाद देते थे। अब हम दुनिया के बाकी देशों में कोरोना वायरस के मामलों पर चर्चा करते हैं। अगर अमेरिका की बात करें तो यहाँ सोलह लाख इक्कीस हजार एक सौ छियानवे लोग इन्फेक्टेड हैं, वहीं छियानवे हजार तीन सौ उनसठ लोग अपनी जान गंवा चुके हैं।
रूस में अब तक तीन लाख छब्बीस हजार चार सौ अड़तालीस लोग कोरोना से संक्रमित हैं। यहाँ तीन हजार दो सौ उनचास लोगों की मौत हुई है। दुनिया में सबसे ज़्यादा संक्रमितों के मामले में अब ब्राज़ील तीसरे नंबर पर आ गया है। यहाँ तीन लाख दस हजार नौ सौ इक्कीस लोग इन्फेक्टेड हैं, वहीं बीस हजार बयासी लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। स्पेन में दो लाख अस्सी हजार एक सौ सत्रह लोग कोरोना वायरस की चपेट में हैं। यहाँ सत्ताईस हजार नौ सौ चालीस लोगों की जिंदगी खौफनाक कोरोना वायरस लील चुका है। ब्रिटेन में दो लाख पचास हजार नौ सौ आठ लोग कोरोना से संक्रमित हैं। यहाँ छत्तीस हजार बयालीस लोगों की मौत हो गई है। इटली में दो लाख अट्ठाईस हजार लोग इन्फेक्टेड हैं, जबकि बत्तीस हजार चार सौ छियासी लोगों की मौत हो चुकी है। फ्रांस में एक लाख इक्यासी हजार पाँच सौ पचहत्तर लोग खौफनाक कोरोना वायरस से जूझ रहे हैं, वहीं अट्ठाईस हजार एक सौ बत्तीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। जर्मनी में एक लाख उन्यासी हजार इक्कीस लोग इन्फेक्टेड हैं, यहाँ आठ हजार तीन सौ नौ लोगों की मौत हुई है। तुर्की में संक्रमितों का आंकड़ा एक लाख तिरपन हजार पाँच सौ अड़तालीस तक पहुंच चुका है। यहाँ चार हजार दो सौ उनचास लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। अब हम ईरान की बात करते हैं तो ईरान में एक लाख उनतीस हजार तीन सौ इकतालीस मरीज कोरोना से संक्रमित हैं। यहाँ सात हजार दो सौ उनचास लोगों की मौत हुई है। ये थे अब तक के कोरोना अपडेट्स। कोरोना के बारे में और भी जानकारी पाने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ।